नमस्कार दोस्तों, बिग बॉस 12 की कंटेस्टेंट somi khan में आया है गजब का बदलाव। रियलिटी शो की कंटेस्टेंट ने शो के बाद टीवी व बॉलीवुड में अपना करियर बनाने की मंशा जाहिर की है। शो से बाहर होने के बाद somi इस बात से थोड़ी सी अपसेट थी कि उनका जो लिंकअप यानी कि जो रिश्ता उनका जोड़ा जा रहा था वो deepakthakur के साथ उनका नाम जोड़ा जा रहा था। हालिया इंटरव्यू में उन्होंने ये चीज कही है कि दीपक के साथ रिलेशनशिप में आने का उनका कोई भी इरादा नहीं है। somi ने नए साल पर बिग बॉस 12 के कंटेस्टेंट रोहित सुचांती के साथ भी पार्टी की और उस दौरान उन्होंने तस्वीरों को भी शेयर किया। इस तस्वीर में दोनों काफी ज्यादा क्यूट लग रहे थे। शो के दौरान सबा और somi की जोड़ी एक दबंग सिस्टर्स के तौर पर जानी गई थी। शो के दौरान somi ने हमेशा अपने पेट डॉग का जिक्र किया था, जिसे somi बहुत ज्यादा मिस करती थी घर के अंदर, और अब वो घर के बाहर जब आ चुकी हैं तो अपने डॉग के साथ, अपने पेट के साथ वो बहुत सारी तस्वीरों को शेयर करती रहती हैं। लेकिन ये बात तो पक्की है कि जैसे ही वो घर के अंदर गई थी तो वो बहुत ही शांत तरीके से नजर आ रही थी, लेकिन जैसे ही sabakhan नॉमिनेशन उनका किया और उनको घर से बाहर किया गया तो somi khan का एक अलग ही अवतार लोगों को नजर आया। और ये भी बहुत बड़ी बात है कि वो फिनाले तक, यानी कि बहुत ही फिनाले के करीब से सेमीफिनाले तक वो somi khan पहुंची थी और उन्होंने काफी ज्यादा सारे जो कंटेस्टेंट थे उन सभी से अच्छे रिश्ते बनाए, जिसकी वजह से शायद उनको हेल्प मिली और वो सेमीफिनाले का हिस्सा बन सकी। लेकिन जैसे ही अब वो घर से बाहर आ चुकी हैं तो उनका बदला बदला अवतार लोगों के सामने आ रहा है और जो उनका बदला हुआ अवतार है वो लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आ रहा है। तो हो सकता है कि जल्द से जल्द वो किसी टीवी शो, किसी रियलिटी शो या फिर किसी मूवी में नजर आ सकती हैं, क्योंकि उनका जो पर्सनालिटी है काफी ज्यादा स्ट्रांग है और उनको काफी ज्यादा, अ, ऑफर्स भी आ रहे हैं। लेकिन अभी उन्होंने इस चीज का कोई भी खुलासा नहीं किया है, लेकिन जल्द ही वो इस चीज को शेयर करने वाली हैं अपने फैंस के साथ। अगर आप एक्साइटेड हैं somi khan को किसी टीवी शो या फिर रियलिटी शो में देखने के लिए तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें जरूर बताएं। Thank you so much. Keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ साथ Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें। धन्यवाद।